हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे HK Academy चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम देख रहे हैं teachingaptitude में शिक्षण योग्यता में जो small group teaching method हम कर रहे हैं उनके बारे में। मैंने प्रीवियस लेक्चर में आपको स्मॉल स्केल, अ, या small group teaching method में जो पहला मेथड था यानी जीडी जो था वो कराया था। तो अभी हम डिस्कस करेंगे small group teaching method पहले होता क्या है। मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ, जब 3 से 12 ट्रेनीज को हम क्या करते हैं, एजुकेशन देते हैं, लर्निंग प्रोसेस हम कराते हैं, तो वो क्या कहलाता है आपका स्मॉल स्केल टीचिंग मेथड कहलाता है। तो इसमें ग्रुप डिस्कशन थे, सेमिनार्स है, प्रोजेक्ट वर्क्स हैं, ट्यूटोरियल्स और रोल प्लेइंग का इस, अहम रोल है। तो अभी हम बात करेंगे सेमिनार्स के ऊपर। जैसे आप सभी जानते भी हैं या जो रिसर्च से जुड़े हुए होंगे उनको पता भी है कि सेमिनार होता क्या है। तो कभी क्या होता है, यह एक प्रकार का समूह चर्चा है, यानी ये भी क्या है, जैसे ग्रुप डिस्कशन भी क्या था, एक समूह चर्चा थी, इसी तरीके से ये भी क्या है, एक समूह चर्चा है जिसमें एक प्रशिक्षु या कई प्रशिक्षु किसी दिए गए विषय, मुद्दे, समस्या या एक पेपर तैयार करते हैं जिसे फिर चर्चा और विश्लेषण के लिए पूरे समूह के सामने प्रस्तुत किया जाता है। जैसे आप देखते हो कि कभी भी कोई कॉन्फ्रेंस होती है या कभी भी कोई सेमिनार होता है तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो हमारा सेमिनार का जो कॉन्सेप्ट है उसको हम सर्कुलेट करते हैं हर जगह, अ, उसमें पेपर मांगने के लिए। तो उसमें कुछ थीम्स होती है, कुछ सब थीम्स होती है, यानी उन थीम्स के ऊपर हमें एक टॉपिक पर पेपर लिखना होता है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि एक ही इंसान उस पेपर को लिखे, इसमें एक से अधिक इंसान या फिर एक से अधिक जो ट्रेनी है वो भी पेपर लिख सकता है। तो हम क्या करते हैं, साथ में मिलकर पेपर लिखते हैं और फिर उस पेपर को हम सेमिनार जब होता है तो अब हम वहाँ पे प्रेजेंट करने जाते हैं। जैसे आईआईजी की कॉन्फ्रेंस आप देख लीजिए, अभी कॉटन यूनिवर्सिटी में थोड़े टाइम पहले हुई थी, तो वहाँ पे सभी लोग जितने भी भूगोलवेत्ता थे सभी वहाँ एकत्रित हुए थे। इसी तरीके से जो आपका अभी नागी कंडक्ट कराने वाला है कॉन्फ्रेंस, तो ये सब क्या है, ये लोग पहले पेपर्स आपसे मांगते हैं, देन उसके बाद आपको डेट दी जाती है कि इस डेट को सेमिनार होगा, तो वहाँ पर आप अपना पेपर प्रेजेंट करते हैं और फिर उस पेपर पर चर्चाएँ होती हैं, उस पेपर का फिर विश्लेषण किया जा सकता है कि इसमें क्या चीज़ अच्छी है, क्या चीज़ बुरी है, या इसका फ्यूचर एस्पेक्ट क्या रहेगा, या आपको अपने पेपर को और बेटर किस तरीके से बनाना चाहिए। तो यही क्या कहलाता है, सेमिनार कहलाता है। A series of seminar can be represented by the trainee around a major topic so that they form a linked series of discussion. अब क्या कर सकते हैं, सेमिनार में या फिर एक प्रशिक्षु द्वारा किसी प्रमुख विषय पर सेमिनारों की एक श्रृंखला प्रस्तुत की जा सकती है ताकि वह चर्चाओं की एक जुड़ी हुई श्रृंखला बना सके। यानी क्या करा जा सकता है कि सेमिनार्स को आप बार-बार कंडक्ट करा सकते हो ताकि जो टॉपिक आप ले रहे हैं उसके ऊपर आप काफ़ी अच्छी नॉलेज ले सकें या फिर काफ़ी अच्छे उसके ऊपर जो चर्चाएँ हैं वो की जा सकें।
The main stages in the seminar are preparation of the paper, presentation of the paper and discussion of it. सबसे पहली स्टेज क्या होती है? प्रिपरेशन ऑफ द पेपर, यानी सबसे पहले हम क्या करते हैं, पेपर को तैयार करते हैं जिसमें हम उसका एब्स्ट्रैक्ट लिखते हैं। सबसे पहले एब्स्ट्रैक्ट ही मांगा जाता है सेमिनार के लिए, देन फिर वो एक्सेप्ट होता है और हम पेपर प्रिपरेशन के टाइम क्या करते हैं, एब्स्ट्रैक्ट लिखते हैं, फिर उसके बाद हम उसका इंट्रोडक्शन लिखते हैं, फिर उसके बाद डेटाबेस एंड मेथडोलॉजी लिखते हैं, उसके बाद हमारा स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम जो भी है वो सब हम उसमें डिस्क्राइब करते हैं, रिजल्ट एंड डिस्कशन डिस्क्राइब करते हैं, देन फिर कंक्लूजन डिस्क्राइब करते हैं, रेफरेंसेस मेंशन करते हैं। तो ये सब प्रोसेस क्या है आपका, प्रिपरेशन ऑफ द पेपर है। फिर हम उस पेपर को तैयार करने के बाद जो भी हमारी कॉन्फ्रेंस होती है या जो भी हमारा सेमिनार होता है, जिस डेट को होता है उस डेट को हम उसको प्रेजेंट करके आते हैं अपने पेपर को, यानी उसको प्रस्तुत करके आते हैं जो हमने काम किया है। नेक्स्ट आता है फिर इसके ऊपर जब हम पेपर प्रेजेंट कर देते हैं या प्रस्तुतिकरण अपने पेपर की दे देते हैं तो उसके ऊपर डिस्कशन होता है, चर्चाएँ होती हैं कि आपने किस तरीके का काम किया है, कैसा काम किया है, इन सब के ऊपर। तो ये क्या कहलाता है, सेमिनार कहलाता है। अब इसके एडवांटेज क्या क्या है या फ़ायदे क्या क्या है। सबसे पहला इसका क्या फ़ायदा है, this method gives more independence which leads to the development of presentation skills of the participant. ये क्या है, एक स्वतंत्रता देता है आपके जो लर्नर्स है या पार्टिसिपेंट को, जिससे क्या होता है उन प्रतिभागियों के प्रस्तुति कौशल का विकास होता है। यानी आप किस तरीके से अपने पेपर को प्रेजेंट कर रहे हैं, किस तरीके से अपनी जो चीज़ें उनको समझाने में समर्थ हैं, तो ये कौशल इससे विकसित होता है आपके सेमिनार से। यानी आपका जो स्टेज जो फियर है वो दूर होता है सेमिनार से। नेक्स्ट आता है it's provide opportunity for their trainees to prepare and contribute to a particular topic thoroughly. यह प्रशिक्षुओं को किसी विशेष विषय पर पूरी तरह से तैयार करने और योगदान देने का अवसर प्रदान करते हैं। यानी हम कोई भी एक टॉपिक जो ले रहे हैं उस पर हम काम कर रहे हैं तो उस पर क्या है, उस टॉपिक यानी एक पर्टिकुलर टॉपिक को तैयार करने और उसके बारे में जानकारी उत्पन्न करने के लिए क्या है, ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कराता है। नेक्स्ट आता है it provides an opportunity for the trainees towards practical group leadership and allow them to use analytical skills, research conclusions, solve a problem etcetera. अब यह प्रशिक्षुओं को व्यवहारिक समूह नेतृत्व की ओर अवसर प्रदान करता है। यानी आप किस तरीके से ग्रुप लीडरशिप करते हैं, किस तरीके से अपने पेपर को एक अच्छा मोड़ देते हैं, तो उसमें लीडरशिप की जो भावना है वो भी जागृत होती है। दूसरा क्या है, उन्हें विश्लेषणात्मक कौशल, निष्कर्षों पर शोध, समस्या का समाधान आदि का उपयोग करने की अनुमति देता है। यानी सेमिनार से हमें क्या मिलता है कि जब भी हम सेमिनार के लिए पेपर लिखते हैं तो हम चीज़ों को इवेल्युएट करते हैं, उसके बाद हम जो हमारा डाटा होता है उसका हम एनालिसिस करते हैं, तो हमारी जो विश्लेषणात्मक शक्ति है वो काफ़ी अच्छी बन जाती है। इसके साथ साथ कि हमने जो शोध किया है उसका क्या कंक्लूजन निकलेगा और इसका सिनेरियो क्या चला हुआ है उसको हमें रिप्रेजेंट करते हैं। इसके साथ साथ जो स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम उस रीजन की है जिस पर हम काम कर रहे हैं तो उसके बारे में भी क्या है, हम समाधान फिर खोजने की ओर अग्रसर होते हैं। तो ये सब हमारी जो स्किल से किससे डेवलप होती है, सेमिनार से डेवलप होती है। अब इसकी एडवांटेज है तो लिमिटेशंस भी है। तो पहली लिमिटेशन इसकी क्या है, इट इज़ टाइम कंज्यूमिंग, ये इसमें टाइम लगता है। अब आप देखेंगे कि कोई भी कॉन्फ्रेंस होती है तो उसके बारे में कम से कम तीन से चार महीने पहले ही आपको क्या है नोटिफिकेशन भेज दिया जाता है कि ये जो कॉन्फ्रेंस है कंडक्ट कराई जाएगी। जैसे आज मैं अगर आपको पढ़ा रही हूँ, आज मैं आपको बता रही हूँ, तो मैं कह रही हूँ कि तीन महीने बाद जो है आसनसोल में या फिर कहीं और क्या है कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो आपको क्या है तीन महीने इंतज़ार करना पड़ता है सेमिनार का। तो ये क्या है, एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है और पेपर लिखने में भी टाइम लगता है, उसके बाद प्रेजेंटेशन आप करने करेंगे, फिर उसके बाद डिस्कशन होगा, तो ये क्या है काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होता है। It may cause stress to participant, और इससे क्या हो सकता है, अगर ये जितना टाइम कंज्यूमिंग होता है तो इसमें प्रतिभागियों को तनाव हो सकता है, तो ये इसकी काफ़ी लिमिटेशन है। नेक्स्ट आता है it needs a group to trainees with fairly high level of attainment. इसके लिए प्रशिक्षुओं के एक समूह की आवश्यकता होती है जिसमें उपलब्धि का स्तर काफ़ी ऊंचा हो। यानी सेमिनार और कॉन्फ्रेंसेस में कौन जा सकते हैं, आप जैसे मास्टर्स के आप बच्चों को देखोगे या ग्रेजुएशन के बच्चों को देखोगे तो सेमिनार्स में वो लोग ज़्यादा नहीं होते। इसके लिए ज़रूरी होता है कि आप लोग क्या हो, आपका जो लेवल है एजुकेशन का या फिर आपका जो रिसर्च का जो लेवल है वो काफ़ी हाई होना चाहिए, तभी आप कोई पेपर लिख सकते हैं। तो ये इसकी काफ़ी बड़ी लिमिटेशन है कि ये कुछ जो उच्च स्तर के जो उपलब्धि वाले लोग हैं सिर्फ वहीं तक सीमित रह जाता है। तो ये था लेक्चर सेमिनार के बारे में। मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, जिसमें हम इसके नेक्स्ट जो इसका मेथड है स्मॉल ग्रुप टीचिंग का, उसके ऊपर डिस्कस करेंगे।